दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को मैं कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि कीवा एप्लीकेशन में अगर फर्स्ट यूज़र हैं आप तो किस तरीके से आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। जितने भी लोग सऊदी अरब में रहते हैं उन सभी के लिए कीवा एप्लीकेशन बहुत ही बेस्ट है और हर कोई जितने भी लोग सऊदी अरब में रहते हैं कोई भी काम में, तो उन सभी से मैं यही कहूँगा कि कीवा एप्लीकेशन आपको अपने मोबाइल फ़ोन में ज़रूर रखना चाहिए। तो चलिए आज की इस वीडियो में आप सभी को स्टेप बाय स्टेप पूरा कंप्लीट प्रोसेस मैं बताऊंगा, तो वीडियो में आप सब बने रहें। दोस्तों बस आपसे इतना रिक्वेस्ट है कि आप सब अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल के बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने कीवा एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है और इसे ओपन किया है, लेकिन कीवा में फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको वेबसाइट से बताएंगे। तो चलिए अपने मोबाइल के किसी भी क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं और आपको स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमने अपने मोबाइल के गूगल को ओपन कर लिया है। बाद सर्च बार में हमने राइट कर दिया Qiwa Registration. सिंपली आपको इसी तरीके से लिखना है और उसके बाद आपको सर्च कर लेना है। और ये देखिए सबसे ऊपर जो यहाँ पर रजिस्टर का ऑप्शन आ रहा है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। उसके बाद देखिए यहाँ पर फाइनली कीवा एप्लीकेशन का यूज़र इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो चुका है। अब अगर इंग्लिश में रहता है तो यहाँ पर क्लिक करके आप लैंग्वेज जो है सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए अरबिक और इंग्लिश, तो हम इंग्लिश में ही रहने देते हैं। यहाँ से बैक आ जाते हैं। फर्स्ट यूज़र है, पहली बार इसे यूज करने जा रहे हैं, तो किस तरीके से इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे आपको बताते हैं। यहाँ पर देखिए ध्यान से नीचे यहाँ पर देखिए don't have ये Qiwa Account register now, तो इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ आपके सामने दूसरा एक पेज ओपन हो जाएगा दोस्तों। आपको यहाँ पर अपना इकामा नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो जो भी आपका नंबर अबसर अकाउंट में लिंक किए हैं, यानी अबसर अकाउंट बनाते टाइम जो भी आप अपना मोबाइल नंबर उसमें लिंक किया है, उस नंबर पे एक ओटीपी आएगा और वही ओटीपी यहाँ पर आपको इंटर करना है। और ओटीपी इंटर करने के बाद यहाँ कंफर्म के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना रहेगा। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर अपना ओटीपी इंटर कर दिया। अब यहाँ कंफर्म के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर इंटर करना है, यहाँ पर जीमेल आईडी और यहाँ नीचे एक पासवर्ड आपको स्ट्रॉन्ग चूज कर लेना है, यानी अपने मनपसंद का यहाँ पर बना लेना है जो मजबूत स्ट्रॉन्ग पासवर्ड हो। और उसके बाद यहाँ पर I accept के ऑप्शन पे यहाँ पर डन कर देना है। एंड वेरिफिकेशन कोड के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए जो भी हमारा मोबाइल नंबर है, सबसे पहले हमारे मोबाइल नंबर पे ओटीपी आया है और ये देखिए ओटीपी आ चुका है। अब यहाँ पर हम ओटीपी इंटर करेंगे और यहाँ कंफर्म के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है।
ठीक है दोस्तों, यानी आपको मोबाइल नंबर और जीमेल आईडी कीवा एप्लीकेशन यानी कीवा वेबसाइट आपका वेरिफिकेशन कर रहा है, तो इसे कंप्लीट करना पड़ता है। तो अभी हमारे नंबर पे ओटीपी आया है और ओटीपी हम यहाँ इंटर करेंगे और उसके बाद कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारे जीमेल आईडी पर भी सेम ऐसे ही आएगा, तो उसका हम प्रोसेस करके आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर अब आपके जीमेल आईडी पर भी एक वेरिफिकेशन कोड गया है, क्योंकि अब आपको अपना जीमेल आईडी यहाँ पर वेरिफिकेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। तो चलिए हमारे जीमेल पे ओटीपी आ चुका है, हम यहाँ पर इंटर करेंगे और उसके बाद कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर ओटीपी इंटर कर दिया और उसके बाद कंफर्म के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सिक्योरिटी के लिए आपको कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट करना पड़ता है। जैसे अभी कीवा एप्लीकेशन बहुत ही स्मार्ट हो चुका है, अगर कोई प्रॉब्लम कोई इशू आता है तो इस चीज़ को अब जब आप याद रखेंगे तो अपनी प्रॉब्लम को सोल्व कर पाएंगे। और उसके बाद यहाँ पर आपको फर्स्ट यहाँ पर देखिए कोई यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसमें से आप कौन सा ऑप्शन यहाँ पर सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो मैं पासपोर्ट नंबर सेलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ आंसर पे देखिए, जैसे जैसे आप ऊपर ना यहाँ पर पासवर्ड का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे तो नीचे यहाँ पर पासपोर्ट नंबर इंटर करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें पासपोर्ट नंबर पर एंटर कर देना है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए security question two select question, इस ऑप्शन पे जैसे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पर जो है हाई स्कूल नेम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जो भी आपका हाई स्कूल में नाम था यहाँ पर आपने हाई स्कूल नेम सेलेक्ट कर लिया है। तो नीचे यहाँ पर आपको अपना नेम जो हाई स्कूल में नेम था वही यहाँ पर आपको इंटर कर लेना और उसके बाद यहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। तो ये देखिए जैसे ही हमने सेव के ऑप्शन पे क्लिक किया तो फाइनली यहाँ पर देखिए अब कीवा एप्लीकेशन में हम फाइनली रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर चुके हैं। अब यहाँ पर देखिए कीवा एप्लीकेशन यहाँ पर रेटिंग मांग रहा है, तो आपको कितना रेटिंग देना ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन हम यहाँ पर कीवा को फाइव जो है यानी पाँच पूरा हम रेटिंग देंगे। यहाँ पर पाँच के ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे तो ये देखिए अब फिर से यहाँ पर रिफ़्रेश होके ऑटोमेटिकली यहाँ पर साइड यहाँ पर वेबसाइट ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर कीवा का मेन पेज यहाँ पर हमारे सामने ओपन हो चुका है। यहाँ पर देखेंगे आप ध्यान से तो इंडिविजुअल अकाउंट और यहाँ पर नीचे हमारा इकामा नंबर शो करेगा। यहाँ पर देखिए प्रोफाइल का आइकन, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर अगर चाहें तो आप अपना एडिट प्रोफाइल के ऑप्शन पे आप क्लिक करके आप अपने प्रोफाइल यानी कोई कमी लग रहा है तो आप उसको सही कर सकते हैं और अपना पासवर्ड भी आप चेंज कर सकते हैं, इसे आप लॉग आउट हो सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी कीवा एप्लीकेशन में कीवा वेबसाइट पे जाकर आप बहुत ही आसानी के साथ कीवा में रजिस्ट्रेशन, पहली बार अगर आप यूजर हैं तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी के साथ रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। तो I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों। तब तक के लिए बाय दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।